नमस्कार दोस्तों देशाइटी उशन्स में आपका स्वागत है और इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं वर्किंग आफ दे कॉंस्टिटिउशन पार्ट टू अफ दे सब्जेक्ट पॉलिटिकल साइंस फ्रॉम दे स्टैंडर्ड 10th महाराष्ट्रा बोड अभी यहां पर म बोला गया है इस डाटा से तो यहां पर यह डाटा दिया गया है इस टेबल में यह है यह लोगसभा की संख्या यह पहली लोगसभा दूसरी लोगसभा तीसरी लोगसभा और यह है परसेंटेज अफ वुमेन MPs, members of the Parliament in that particular लोगसभा पहली लोगसभा में 4.5% महिलाओं का परसेंटेज था 1957 दूसरी लोगसभा में 4.45% महिलाओं का परसेंटेज था तो अभी इस से हम बार्चार्ट बनाने वाले है ठीक है देखिए इस तरीके से ये बार्चार्ट है इस एक्सिस पर है परसेंटेज और इस एक्सिस पर है एक्स एक्सिस पर है नमबर अफ लोगसभा यह है पहली लोगसभा यह है दूसरी लोगसभा यह है तीसरी लोगसभा चौथी पांचवी छटवी सत्वी ठीक है और यह है प 2% मतलब half centimeter is equal to 1% ठीक है तो यहाँ पर percentage लिखा गया है आप यहाँ पर आगे तक बढ़ा सकते हैं लेकिन 14% से आगे तो कुछ है नहीं इसलिए मैंने इतना नहीं बढ़ाया आप यहाँ पर यह जो y-axis की लाइन है वो ऐसे आगे भी बढ़ा सकते हो आप और यहाँ पर यह x-axis यह आगे बढ़ा सकते हो चुंकि अभी तक सिर्फ 16 लोग सभाय हो चुकी है हम 16 पर रुख गये है और यह percentage 14% से आगे कभी बढ़ा नहीं इसलिए 14% से आगे कभी मैंने लिखा नहीं है ठीक है तो x-axis पर कौनसी लोग सभा है पहली दूसरी तीसरी चौथी यहाँ पर आप year भी लिख सकते हैं यहाँ पर 1952 यहाँ पर 1957 यहाँ पर 1962 इस तरीके से year भी लिख सकते हैं और यहाँ पर लिखना है number of लोग सभा और year और y-axis पर लिखना है percentage of women members of parliament percentage of women MPs scale लिखनी है on y-axis 1 cm is equal to 2% ठीक है तो यह इस तरीके से graph आता है बार्स निकालने हैं ऐसे ठीक है पहला percent है 4.5% तो इतना आता है उसके बाद 4.45% थोड़ा कम हो गया तो यह थोड़ा नीचे है देखिए बार फिर उसके बाद 6.28% तो यह 6% के उपर थोड़ा सा 6.28% इस तरीके से निकालने है graph फाइनल जो है 16th लोग सभा का 12.15% तो यह 12% से थोड़ा सा उपर है highest percentage तो इस तरीके से बार चार्ट आता है ठीक है ध्यान से देख लीजिए और निकाल लीजिए अपने notebook में अभी हम इस वीडियो में पढने वाले है रोल ओफ जूडिशियरी The judiciary in India has played an important role in strengthening democracy and helping to make towards achieving the objectives of social justice and equality हमारे देश में judiciary का बहुत ही महत्वपूर्ण रोल रहा है भूमिका रही है किसी भी प्रजा तंत्र में judiciary का बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका होती है in establishing samajic नयाय, social justice and equality Samanta While interpreting the provisions of the constitution the judiciary has always taken into consideration the fundamental objectives of the constitution and also the intentions of the constitution make us कोई भी हमारे constitution में जो provisions लिखे गया है जो कानून लिखे गया है उनका मतलब सही से निकालना और उनका implementation करना ये judiciary का काम है We will try to understand the contribution of the judiciary in this regard with the help of following points The basic framework of the constitution, first point The constitution is dynamic मतलब living document है, जो बदलती रहती है constitution एक बार हमने बना लिया और उसमें कोई बदलाव नहीं हो सकता, ऐसा नहीं चलता है जैसे जैसे परिस्थेती बदलती जाती है, जैसे समाज बदलता जाता है वैसे वैसे constitution में भी बदलाव करने पड़ते है अभी ये constitution में बदलाव जो है, वो कौन करेगा, कि इसको अधिकार होगे तो parliament जो है, हमारे parliament जो है, दो houses की बनी हुए है लोगसभा, lower house और राज्यसभा, upper house तो parliament को, members of the parliament जो होते है, वो आपस में discuss करके constitution में अगर कोई बदलाव आवशक है, तो वो करते है ठीक है, the judiciary has accepted this power of the parliament to make changes in the constitution but at the same time specified the limitations of these powers देखिए, parliament constitution में बदलाव तो कर सकती है लेकिन कोई भी parliament को unlimited अधिकार नहीं है constitution में बदलाव करने का parliament को basic structure बदलने का अधिकार नहीं है constitution का, जो basic framework है, basic structure जो है constitution का वो बदलाव करने का अधिकार नहीं है अगर parliament वैसा करती है, तो supreme court जो है वो ऐसे बदलाव illegal ठहरा देता है और उन्हें cancel करवा देता है ऐसे बदलाव हमारे देश में 1975 में जब इंद्रिया गांधी जी ने emergency लगवाई थी internal emergency तब ऐसे बदलाव किये गए थे जो बाद में emergency हटाने के बाद supreme court ने वो बदलाव हटा दिये illegal ठहरा दिये गए और वो cancel कर दिये गए the judiciary has taken a stand that the parliament while amending the constitution cannot alter the basic structure of the constitution basic structure के साथ constitution के छेड़ छाट नहीं की जा सकती please understand the basic structure of the constitution generally includes following provisions अभी basic structure में क्या क्या आता है constitution के republican and democratic form of government हमारे देश में चुनी हुई सरकार होती है हमारे देश में प्रजातंत्र है अगर कोई कल आके parliament में नया बदलाव कर देगी और dictatorship आ जाएगी या फिर जैसे पाकिस्तान में होता है army chief जो होतो है वही dictator हो जाते है देश के राष्टर प्रमुक बन जाते है अगर वैसा करने की उखशिश करे तो supreme court वो बदलाव cancel कर देगा वो बदलाव रद कर देगा तो हमारे देश में republican और democratic form of government जो है उसे बदला नहीं जा सकता federal structure of the constitution federal structure of the constitution में भी बदलाव नहीं किया जा सकता मतलब federal structure मतलब हमारे देश में central government होती है दिली की सरकार और state government जैसे हमारे महाराष्टर की सरकार जो होती है state government महाराष्टर राज्य सरकार और दिली की केंद्रिय सरकार ऐसे दो तरह की सरकार होते है केंदर सरकार के कुछ अधिकार होते हैं और राज्य सरकार के कुछ अधिकार होते हैं तो यह जो है किसको क्या अधिकार होने चाहिए यह constitution में पहले ही बताया गया है उसमें जाधा वरलाव नहीं किया जा सकते देश में एकता बढ़ाने का काम constitution करनी चाहिए देखिए अगर कल पारलमेंट ने ऐसा नियम बना दिया कोई करप पारलमेंट आती है और किसी ने ऐसा नियम बना दिया कि हम हमारे sovereignty compromise करते हैं मतलब हम हमारा देश किसी दूसरे देश को सौप देते हैं मतलब जैसे हम British राज था हमारे उपर वैसे किसी और देश का राज लाते हैं तो वो वैसा नहीं कर पाएंगे सुप्रीम कोट उसे cancel कर देगी secularism and supremacy of the constitution secularism मतलब हमारे देश में सर्वधर्मसमभाव है उसे भी compromise नहीं किया जा सकता और supremacy of the constitution किसी एक व्यक्ति का supremacy नहीं लाई जा सकती constitution ही हमारे देश में सबसे उपर है सबसे supreme है second point significant judicial decisions महत्वपुर्ण न्याइक निरने कोंसे रहे है the protection provided to the citizens by fundamental rights in the constitution has been made more meaningful through various decisions of judiciary supreme court ने कई सारे ऐसे निरने दिये है महत्वपुर्ण जिसे supreme court का judiciary का महत्व अबाधित रहा है some of the important subjects on which the court has given judgments include rights of children protection of human rights protection of honor dignity of women individual freedom and tribal empowerment कुछ महत्वपुर्ण जज्ज्मेंट दिये गए है नाइक निरने दिये गए है जिसमें बच्चों के अधिकार मानव अधिकार मैलाओ के अधिकार इसके बारे में बताया गया है स्वतंत्रता का अधिकार ठीक है these efforts have made the political process in India more mature इससे ज्यादा mature की गई है political procedure this is important to understand democracy requires good governance और best governing practices following are the features of good governance what should be done to bring good governance in democracy क्या ज़रूरी है अच्छा governance लाने के लिए डेमोक्रासी में accountable and responsible government मतलब जिम्मेदार सरकार होनी चाहिए और जवाब देह सरकार होनी चाहिए मतलब लोगों को answerable government होनी चाहिए जिम्मेदार सरकार नहीं होनी चाहिए effective and efficient government जो सरकार effectively और efficiently लोगों की समस्याएं सुन सके responsive government जो लोगों की मांगे है उसको positive response देने वाली सरकार होनी चाहिए transparency in working of the government government के working में transparency होनी चाहिए छुपा-छुपी नहीं होनी चाहिए just and all inclusive development just मतलब यहां पर सिर्फ ऐसा मतलब नहीं है just का मतलब justice से है न्याय पूर्ण development होनी चाहिए मतलब किसी के साथ अन्याय करके हम development नहीं कर सकते सभी को सबका साथ लेकर हमें विकास करना है ठीक है इससे कहते है just and all inclusive development people's participation in the governing and decision making process धीरे धीरे लोगों का सहभाग बढ़ाते जाना है decision making process में in this chapter we took a review of the constitution and the working of the government on the basis of constitution in the context of Indian democracy there are many challenges before India's democracy हमारे democracy भी बहुत जादा challenges face करती हुई आई है और अभी भी हमारे democracy के सामने कई सारे challenges है though it is a successful democracy लेकिन कई सारे challenges हमारे democracy के सामने है governments, acts and policies have not put an end to all the problems सरकार ने कई सारे policies नियम तो रखे है नीतियां बनाई है लेकिन उससे सारे problems हल नहीं हो चुके है problems धीरे धीरे हल हो रहे है लेकिन कुछ नए problems भी उबर कर आ रहे है there are several new problems confronting us however what is important is that people in India have developed a democratic mindset लेकिन भारत के लोगों में एक गनतांत्रिक मानसिक्ता अपना ली है ठीक है in the next chapter we will study the election process in India ठीक है इस chapter में यहीं पर खतम होते है और अगले chapter में हम पढ़ने वाले है election process in India ठीक है दोस्तों इस वीडियो में यहीं पर रुखते है अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिए अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए कुछ doubts हो तो नीचे comment कीजिए और subscribe कीजिए Thank you